तीन कृषि कानून बिल के खिलाफ देश भर के किसान पिछले नौ महीने से देश की राजधानी दिल्ली समेत देश की तमाम सड़कों पर केंद्र सरकार के विरोध में बैठे हुए हैं। किसानों की मांग है कि जो सरकार है वो तीन कृषि कानून बिल को निरस्त कर दे। वहीं दूसरी तरफ अब एक बार फिर इस बात को लेकर बीजेपी के खेमे में ही गहमा गहमी देखने को मिल रही है। बीजेपी के अंदर ही भीतरघात शुरू हो चुका है। दरअसल इस बार बीजेपी के सांसद varun gandhi ने किसानों का समर्थन किया है और उन्होंने किसानों के समर्थन को करते हुए एक ट्वीट किया है जिसमें कहा है कि किसान हमारा भाई है, हमें किसान के साथ जमीनी स्तर पर पहुंचकर वार्तालाप करनी चाहिए, ना कि हमें दूर दराज से उनके साथ बात करना चाहिए। अगर हम जमीन पर पहुंचकर उनसे बात करेंगे तो हम समझ पाएंगे कि किसान दरअसल चाहता क्या है। आपको बता दें कि varun gandhi एकमात्र ऐसे सांसद हैं जो बीजेपी के खिलाफ लगातार मुखर होकर बोलते रहते हैं। हालांकि वो बीजेपी से ही सांसद हैं, लेकिन वो बावजूद इसके बीजेपी से ही आ, उनके विरोध में लगातार बात उठाते रहते हैं। अब आप कहेंगे ये मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, तो मेरे पास कुछ आंकड़े हैं, ये ग्राफिक्स प्लेट के जरिए इनको देखिए और समझिए। साल 2013 में जब varun gandhi पश्चिम बंगाल के प्रभारी बनाए गए थे, उस दौरान नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री पद के उम्मीदवार थे और वो पश्चिम बंगाल में जब नरेंद्र मोदी की रैली होनी थी तो उस दौरान सारा जिम्मेदारी varun gandhi को सौंपा गया था। उस कार्यक्रम में जो भीड़ थी वो बहुत ठीक ठाक थी और वो जो कार्यक्रम हुआ था वो लगभग लगभग पूरी तरीके से बीजेपी के पक्ष में रहा और पूर्ण तरीके से वो सफल रहा था। लेकिन varun gandhi ने इस कार्यक्रम के खत्म होने के बाद अगले ही दिन कई प्रिंट मीडिया में और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में ये कह दिया कि ये जो कार्यक्रम था ये नाकाम रहा और बीजेपी इस कार्यक्रम को करने में फेल हो गई। वहीं दूसरी तरफ आपको बता दें कि साल 2014 में एक बार फिर यानी कि varun gandhi ने अपना दूसरा विवादित बयान दिया था। दरअसल साल 2014 में varun gandhi सुल्तानपुर से लोकसभा का चुनाव लड़ रहे थे। उस दौरान वो जो अपने समर्थक थे वो पीलीभीत से लेकर गए थे और उन्होंने सुल्तानपुर के जो स्थानीय कार्यकर्ता थे पार्टी के उनको तवज्जो नहीं दी थी। उसी बीच एक बार जब varun gandhi चुनाव प्रचार कर रहे थे तभी एक कार्यकर्ता वहां पर मोदी मोदी के नारे लगा रहे थे और उसी दौरान जो varun gandhi हैं उन्होंने कार्यकर्ताओं को डांट दिया था और डांटते हुए कहा था कि मोदी मोदी क्या लगा रखा है। और इसके बाद varun gandhi को इसका खामियाजा भी भुगतना पड़ा था। साल 2014 में जब अमित शाह पार्टी के अध्यक्ष बनाए गए थे तो varun gandhi को महासचिव के पद से हटा दिया गया था। इतना ही नहीं, साल 2015 में varun gandhi को एक बार फिर दरअसल varun gandhi ने बीजेपी के विरोध में आवाज उठाई थी और उन्होंने अपना बयान साझा किया था। साल 2015 में varun gandhi ने कहा था कि ये जो बीजेपी पार्टी है ये युवाओं को पार्टी में आने का मौका नहीं देती, बहुत कम ऐसा चांस होता है जब युवाओं को आगे किया जाता है, जबकि इसकी तुलना में जो दूसरी पार्टियां हैं वो मौका ज्यादा देती हैं। varun gandhi के इस बयान को मोदी की युवा नीति के खिलाफ माना गया था और उसके बाद इन, उनके इस बयान को लेकर काफी गहमा-गहमी भी हुई थी। इन सब के बीच varun gandhi ने अपना चौथा बयान जो दिया था बीजेपी के विरोध में वो साल 2017 में दिया था। दरअसल साल 2017 में इंदौर में रोहित वेमुला ने सुसाइड किया था और उस दौरान रोहित वेमुला ने सुसाइड के दरमियान एक जो सुसाइड नोट था वो छोड़ा था। तो varun gandhi ने दरअसल कहा था कि रोहित वेमुला का जो सुसाइड नोट है उसे पढ़कर रोना आ गया। इसके साथ ही साथ varun gandhi ने कहा था कि जो फिलहाल का समय चल रहा है उसमें अमीरों को तो रियायत दे दी जा रही है, लेकिन किसानों को अपनी जान गंवानी पड़ रही है। इसके बाद भी जो लगातार वहां पर बीजेपी के नेताओं में गहमा-गहमी हो गई थी और फिर से varun gandhi का ये जो बयान था ये सुर्खियों में आ गया था। इसके बाद साल 2017 में varun gandhi ने फिर से अपना बयान दिया। ये पांचवी बार उनका ऐसा बयान था जो विरोध बीजेपी के विरोध में था। इस दौरान उन्होंने कहा था कि जो बीजेपी है उनको रोहिंग्या शरणार्थियों को शरण देनी चाहिए, इसके साथ ही साथ उनकी सुरक्षा का भी जो जिम्मेदारी है वो भी कहीं ना कहीं उस पर भी सुरक्षा के लिहाज से उनकी देखरेख करनी चाहिए। varun gandhi के इस बयान के बाद से जो उनकी पार्टी के ना सिर्फ पार्टियों में भी आवाज उठने लगी थी, बल्कि विपक्षी दल भी उनकी बात को लेकर जोर शोर से आवाज उठाने लगा था। तब हंसराज अहीर जो इनकी पार्टी के ही नेता हैं, उन्होंने varun gandhi के इस बयान को आलोचना करते हुए उनके इस बयान की और उसको इसको गलत करार दिया था। लेकिन आपको बता दूं कि varun gandhi एकमात्र ऐसे नेता हैं जो बीजेपी के विपक्ष में भी कई बार आवाज उठाते रहते हैं और अपनी बात को प्रमुखता से रखते रहते हैं। हालांकि इन सब के बीच varun gandhi को कई बार इसका खामियाजा भी भुगतना पड़ता है, लेकिन varun gandhi लगातार खामियाजे से नहीं डरते हैं और अपनी बात को प्रमुखता से रखते रहते हैं। इस बार उन्होंने किसानों का जब समर्थन किया है तब भी ये आवाजें अब उठने लगी हैं कि आखिरकार varun gandhi का ये जो बयान है, ये जो विपक्ष है वो उसको अब भुनाने में लग चुका है। फिलहाल अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आ रही है तो इसको लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ कमेंट करके बताएं कि आपको हमारा Naman Satya News कैसे लग रहा है। दीजिए इजाजत, धन्यवाद।